ऐसी चीज़ें जो सिर्फ़ ऐश के पोकेमोन ने करी हैं। स्केप्टाइल ने टोबियस के डार्क राय को हराया था और होइन रीजन में स्पीड फॉर्म डिऑक्सिस को भागते हुए पकड़ लिया था। स्पीड फॉर्म डिऑक्सिस दुनिया का दूसरा सबसे तेज पोकेमोन है। ऐश का गेंगार पोकेमोन जर्नीज में डायनामैक्स भी हुआ है और जाइगेंटामैक्स भी हुआ है। ऐश का ग्रेनिंजा बॉन्ड इवॉल्व होकर ऐश ग्रेनिंजा बन सकता है। कई सालों पहले एक और ग्रेनिंजा बॉन्ड इवॉल्व हो सकता था, पर वो इस दुनिया से जा चुका है। सिनो लीग में ऐश के गिबल ने डार्क राय के ऊपर ड्रैको मीटियोर चलाया था। उससे डार्क राय तो नहीं हारा, पर तब टोबियस कहता है, अगर डार्क राय को छोड़कर किसी और के ऊपर ये ड्रैको मीटियोर लगता तो वो वहीं हार जाता। ऐश के लैप्रेस की एज बढ़ते हुए दिखाई है। ऑरेंज लीग के बाद जोटो रीजन में लैप्रेस के चेहरे में काफ़ी फ़र्क आ जाता है और उसके बाद जाके लैप्रेस अब आई है, जो काफ़ी बड़ी हो गई है। पिकाचू ने राइडॉन और गोलम को थंडरबोल्ट से हराया है, जबकि वो दोनों ग्राउंड टाइप है तो उनके ऊपर असर नहीं होना चाहिए था। ऐश के स्क्वर्टल ने एक बार फ्लेम थ्रोअर चलाया है, क्योंकि उसने मिर्चों से भरी एक चीज़ खा ली थी। ऐश के पिकाचू ने राइचू को तीन बार हराया है, एक बार सर्ज के राइचू को, एक बार शू के राइचू को, एक बार टियर्नो के राइचू को। और ऐसे ही ऐश के बहुत सारे पोकेमॉन्स ने अपने एवोल्यूशन को हराया है, जो काफ़ी बड़ी बात।